तो pass rule में P stand for pull the pin from fire extinguisher यानि कि fire extinguisher से सबसे पहले हमें pin को pull करना है यानि कि खीचना है A stand for am at the base of fire यानि कि जहांपर आग लगी हुई है उसके उपर हमें निशाना साधना है A stand for squeeze the handle यानि कि अब हमें उसका जो handle है उसे अच्छे से squeeze करना है यानि कि दबाना है और आखरी वाला pass का yes उसका मतलब होता है spread जिगजाग या फिर spread from side by side इसका मतलब बाद में आपको उसको spread करना है जिगजाग position में यानि कि side by side जहांपर आग लगी है तो दोस्तो आपको पता चल गया होगा कि pass rule का full form क्या है तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि fire extinguisher की जो pin है उसे pull करना है यानि कि खीचना है उसके बाद आग जहांपर लगी है उसके उपर हमें निशाना साधना है और उसके बाद उसका handle अच्छे से दबाना है और दबाने के बाद उसे side by side spread करना है तो इनकेस अगर fire हो जाती है तो हमें याद आना चीए race procedure जो fire response procedure है तो इस race में R stand for होता है rescue या फिर remove मतलब अगर किसी आग में कोई भी अगर persons वहां पर फसा हुआ है तो उस scenario से उस scene से उसको immediately हमें वहां से rescue करना है या फिर remove करना है और उस persons को वहां से rescue हमें तभी करना है जब possible हो तभी करना है यानि कि अगर आप उस persons को वहां से remove करने में या फिर rescue करने के लिए सक्षम हो तभी आपको उसको rescue करना है फिर उसके बाद आता है A, A stand for होता है alert या फिर activate यानि कि आपके नीरेस में जो भी आलाम है उसको आपको पुल करना है और आलाम को रेस करना है ताकि आप जो है सभी लोगों को उस आपके बारे में अलट कर सको एक्टिवेट कर सको फिर उसके बाद है C, C stand for होता है confine या फिर contain तो इसमें हमें क्या करना है कि जहां पर भी आग लगी है जो आग वाला एरिया है उसके डोर को हमें close करना है यानि कि उस आग को हमें वही पर ही contain करना है confine करना है और वो भी हमें तभी करना है जब वो possible हो तभी करना है और फिर उसके बाद आता है E E stand for होता है एस्टीश या फिर evacuate यानि कि जो भी आग लगी है उसको हमें हमारे nearest में जो भी fire extinguisher available है उसका सहरा लेके उस आग को बुजहना है और वो भी हमें तभी करना है जब वो possible हो सके यानि कि छोटी अगर आग है और वो आग बुजाने के लिए अगर आप सक्षम हो आप well train हो तभी आपको उस आग को बुजाना है और अगर आपने ट्राइ कर लिया उस आग को बुझाने के लिए और फिर भी वो आग अगर नहीं बुझती है तो आपने खुद को जो है वहाँ से इवेकुएट करना है वो भी जो भी designated meeting location रहेगा या फिर assembly point रहेगा वहाँ पर तो इस प्रकार इनके सबर कही पर अगर फार होती है तो आपको याद आना चीए race method